तो फ्रेंड्स ये मेरे पास कपड़ा है टोटल सवा दो मीटर दोस्तों मेरे पास कपड़ा है और इस कपड़े को मैंने दोस्तों इस तरह से बिछा रखा है, ये देखिए। अब सबसे पहले दोस्तों जब आप इस तरह से कपड़ा बिछा लेते हो उसके बाद आपको करना क्या होता है, आपको जो भी आपका सूट का मेजरमेंट होता है, सबसे पहले जब आप इस कपड़े को फोल्ड करते हो इस तरह से देखिए आपको डबल फोल्ड करना होता है। तो आपको ये फोल्ड किस हिसाब से करना है उसके लिए दोस्तों ज़रूरत पड़ती है सूट के घेर की। जितना भी आपने सूट का घेर रखना हो उतना इसको फोल्ड करें। तो दोस्तों इस सूट का जो घेर है टोटल है बीस इंच। तो इस ये देखिए डबल है और इसको मैंने इस तरह से पकड़ कर इसको मैंने फोल्ड कर दिया है और हमें अब जो घेर है घेर के हिसाब से इसको फोल्ड करना है। तो दोस्तों घेर है इसका टोटल बीस इंच। उसके लिए करना क्या है, आपको इसमें दिख रही होगी किनारी, इस किनारे को तो बीच में हमने लेना नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि दोस्तों किनारे की वजह से क्या खिंचाव आता है। तो घेर में जो हम कपड़ा फोल्ड करते हैं वो करते हैं लगभग डेढ़ इंच। तो डेढ़ इंच मैंने जो है चाक के लिए मैंने जो होता है चाक में फोल्ड होता है वो निकाल दिया है। इसके अलावा अब यहाँ से नापूंगा मैं टोटल दस इंच, ये देखिए, और इस तरह से दोस्तों दस दूनी बीस, तो इसका जो घेर बनेगा वो बनेगा बीस इंच। तो ये जो मैंने निशान लगाया इस निशान को इस तरह से अच्छी तरह से कपड़े को आप जमा लें और ये देखिए जमाने के बाद फिर आपको अब इस कपड़े पर करनी है मार्किंग। तो दोस्तों कैसे मार्किंग करनी है वो मैं आपको बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इस सूट का जो बॉडी मेजरमेंट है वो क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये देखिए एल, एल का मतलब होता है लंबाई, लंबाई है सूट की चालीस इंच। दोस्तों इसका जो मैंने सीने का नाप लिया था वो था छत्तीस इंच, यानी कि ब्रेस्ट साइज छत्तीस इंच है। और जो इसकी लोअर ब्रेस्ट है वो है पैंतीस, कमर है दोस्तों तीस, हिप साइज है वो छत्तीस है। और बाजू दोस्तों इसमें हमने बनानी है छोटी बाजू, और बाजू का जो नाप है वो है पाँच इंच बाजू की लंबाई है, और आगे से बाजू की गोलाई है तेरह इंच। पीछे से गला दोस्तों रखना है हमने इसका आठ इंच, एन बी आठ और एन एफ यानी कि नेक फ्रंट वो है इसका साढ़े छः इंच। तो दोस्तों ये मैंने नाप लिख दिया है, लंबाई चालीस है, सीना छत्तीस है यानी कि अपर ब्रेस्ट, लोअर ब्रेस्ट पैंतीस है, कमर तीस है, हिप साइज छत्तीस है, बाजू की लंबाई पाँच है, बाजू की गोलाई है तेरह इंच। तो दोस्तों इस तरह से जब आप इसको बिछा लेते हो, इसमें घेर का नाप भी लिख देता हूँ मैं, ये देखिए घेर है जो इसका यानी कि जो फ्लेयर है वो है बीस। तो दोस्तों बीस इंच जो घेर है मैंने कैसे निकाला है वो मैंने आपको बता ही दिया है। ये देखिए दस, दस दूनी बीस। इसके अलावा जब हम एक्स्ट्रा फोल्ड करते हैं चाक में उसके लिए हम हमें यहाँ से लेना होता है डेढ़ इंच। तो दोस्तों Suit cutting करने से पहले जो सबसे पहले जो मेन चीज़ होती है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको एक नीचे निशान लगाना होता है बिल्कुल सीधा, ये देखिए। एक्चुअली दोस्तों इस निशान का मतलब ये होता है कि जैसे मान लीजिए यहाँ से कपड़ा छोटा बड़ा, ये देखिए, तो यहाँ इस निशान से आपको पता लग जाता है कि छोटा बड़ा जो भी है हम इसको इक्वल कर लेते हैं, यानी बिल्कुल बराबर कर लेते हैं। अगर दोस्तों सूट आप बना रहे हो सिलाई वाला तो आपको नीचे मार्जिन लेना है कम से कम एक या सवा इंच, लेकिन अगर आप बना रहे हो नीचे इसमें तुरपाई करनी है तो आपको कम से कम ढाई इंच यहाँ से लेना होगा। तो ये देखिए ढाई इंच पे मैं निशान लगा दिया मैंने और इस निशान को कर लिया मैंने सीधा।
यानी कि दोस्तों इस निशान से ये फोल्ड होगा। अब बात करते हैं लंबाई की, तो लंबाई है दोस्तों 40। तो ये देखिए इस निशान से हमें नापना है 40 इंच कहाँ पर आ रहा है, ये देखिए ये 40 आ रहा है, लेकिन हमें लेना है 40 की जगह साढ़े चालीस, आधा इंच फालतू, क्योंकि आधा इंच दोस्तों इसमें जाएगा ऊपर मार्जिन में। तो ये देखिए साढ़े चालीस का आपको लगाना है निशान, और इस तरह से आपको एक सीधा निशान लगाना होगा ये लंबाई के लिए। तो दोस्तों लंबाई का निशान मैंने लगा लिया है। अब बात करते हैं इसके जो है इसका शोल्डर। तो दोस्तों पीछे से गला आठ इंच है, यानी कि गला डीप ही है एक तरह से। और जब भी हम डीप गला बनाते हैं तो अगर आपका पीछे से गला पाँच इंच, छः इंच, सात इंच, आठ इंच, नौ इंच, दस इंच तक अगर आपका गला है तो सिंपल सा फार्मूला आपको यूज़ करना है। आपको जो शोल्डर लेना है वो रखना है यहाँ से छः इंच। ये देखिए मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, पीछे से अगर गला आपका पाँच इंच, छः इंच, सात इंच, आठ इंच, नौ इंच तक है, दस इंच तक है, तो आप यहाँ से शोल्डर रखना है आपको छः इंच। लेकिन दोस्तों अगर आप सूट बना रहे हो, कॉलर वाला सूट बना रहे हो या फिर बोट नेक बना रहे हो, तो उसका फार्मूला थोड़ा अलग होता है। उस सब्जेक्ट पे दोस्तों मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आप कॉलर वाले suit ki cutting कर रहे हो या फिर बोट गले की कटिंग कर रहे हो तो उसमें आपको suit cutting कैसे करनी है। लेकिन अगर पीछे से गला आपका डीप है और तो आपको यहाँ से कुछ भी नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ शोल्डर आपको रख लेना है छः इंच। तो ये देखिए दोस्तों शोल्डर मैंने रख लिया छः इंच। अब बात करते हैं दोस्तों इसके आर्म होल की। आर्म होल का बिल्कुल सिंपल फार्मूला है, जितना भी आप यहाँ से शोल्डर रखते हो, ये देखिए मैंने छः रखा है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ आधा इंच इधर से एक्स्ट्रा लेना है, ये देखिए यानी कि साढ़े छः इधर से लेना है। और इस तरह से दोस्तों आपको लगा लेना है सीधा एक निशान। ये देखिए साढ़े छः पे मैं निशान लगाऊंगा सीधा, और बिल्कुल सिंपल तरीके से आपका आर्म होल निकल जाता है। अब दोस्तों यहाँ से है ये छः इंच और यहाँ से है साढ़े छः इंच। अब ये जो छः इंच वाला निशान है दोस्तों, इसको भी आपने बिल्कुल सीधा ऐसे कैसे ले लेना है और इसको बिल्कुल सीधा निशान लगाना है ऐसे। तो दोस्तों शोल्डर हो गया है और हमारा आर्म होल हो गया है। अब बात करते हैं इसकी लोअर ब्रेस्ट वाले निशान की। दोस्तों ये जो निशान लगाया है मैंने शोल्डर वाला, इस निशान से आपको नीचे की तरफ लगाना है ढाई इंच के नीचे। ये देखिए लगभग ढाई इंच आपको नीचे लेना है और इस तरह से सीधा एक निशान लगाना है। दोस्तों लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट का बहुत बड़ा काम होता है Suit Cutting में। एक्चुअली बॉडी स्ट्रक्चर ऐसा होता है महिलाओं का कि जो अपर ब्रेस्ट वाला साइज़ होता है वो उसमें थोड़ा उभार होता है और लोअर ब्रेस्ट वाला जो होता है वो नीचे की तरफ होता है। तो दोस्तों हम करते क्या है, जब बिगिनर्स के द्वारा गलती ये हो जाती है कि वो अपर ब्रेस्ट के हिसाब से ही suit cutting कर देते हैं। जैसे कि इसका सीना छत्तीस है तो दोस्तों छत्तीस के हिसाब से ही उसने लोअर ब्रेस्ट को और अपर ब्रेस्ट को मिला देना है, जिससे क्या है दोस्तों जब हम फिटिंग के निशान लगाते हैं तो उसमें क्या झोल आ जाता है। तो मैं आपको एक एक चीज़ आज क्लियरली बताऊंगा कि आपके आर्म होल में झोल नहीं आएगा, आपको किस हिसाब से जो है कटिंग करनी है। तो फिलहाल तो दोस्तों मैंने निशान लगाया है, ये हो गया हमारा लोअर ब्रेस्ट का, यानी कि जिधर से भी हमारा आर्म होल आता है वो हमारा लोअर ब्रेस्ट होता है और इसके नीचे ढाई इंच जो हम निशान लेते हैं, ये होता है हमारा अपर ब्रेस्ट का। इसके बाद दोस्तों, अब मैं जो उसमें निशान लगाऊँगा, वो लगाऊँगा कमर के लिए। जहाँ पे आपकी लंबाई होती है, लंबाई से आपको नीचे लेना होता है पंद्रह इंच। पंद्रह इंच एक बिल्कुल मीडियम साइज़, स्टैंडर्ड साइज़ होता है, जो हमारी कमर के लिए, शेप के लिए होता है। तो इस पर सीधा निशान लगा दें। और दोस्तों, अब आपको निकालना है हिप साइज़ के लिए निशान। तो हिप साइज़ का बिल्कुल सिंपल फार्मूला, जो भी आपकी लंबाई होती है, लंबाई से आपको नीचे 21 इंच पर एक निशान लगाना होता है, जो कि हमारा हिप साइज़ के लिए निशान होता है। इस तरह निशान लगा लें। बाकी हर किसी का दोस्तों टेस्ट होता है, किसी को चाक लंबे पहनना पसंद हो तो वो 21 की जगह 22 इंच, तेईस तेईस इंच पे भी निशान लगा सकते हैं। अगर किसी को चाक ऊपर पहनने हो तो 21 की जगह वो 19 इंच पे भी निशान लगा सकते हैं, 20 पे भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे मार्किंग करने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो मैंने नाप लिया है, एक्चुअली दोस्तों ये जो मेजरमेंट है मैंने बॉडी से नाप लिया है, यानी कि बॉडी मेजरमेंट है ये, किसी सूट के नाप से मैं इसको नहीं बना रहा। जब भी आप सूट के नाप से कटिंग करते हो तो आपको कुछ भी उसमें एक्स्ट्रा ऐड करने की जरूरत नहीं होती, जो भी सूट का मेजरमेंट होता है उसी हिसाब से आप कटिंग करें। लेकिन अगर आप किसी के बॉडी का नाप लेकर कटिंग करते हो तो आपको कटिंग कैसे करनी है इस चीज़ को आपको बारीकी से समझना होगा। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं सीने की। जो मैंने बॉडी का मेजरमेंट लिया था दोस्तों, जो ब्रस्ट साइज़ है छत्तीस इंच है, तो छत्तीस में अगर दोस्तों मैं छत्तीस के हिसाब से कटिंग कर देता हूँ, ये देखिए ये है बॉडी मेजरमेंट थर्टी सिक्स, बिल्कुल फिक्स नाप लिया था मैंने, कोई भी इसमें एक्स्ट्रा लूजिंग नहीं दी थी और बिल्कुल फिक्स नाप था ये। लेकिन दोस्तों अगर मैं छत्तीस इंच के हिसाब से suit cutting करता हूँ तो सूट बिल्कुल ज़्यादा टाइट हो जाएगा, बिल्कुल फंस जाएगा। इस हिसाब से कभी भी suit cutting नहीं होती। एक्चुअली दोस्तों जब भी हम suit cutting करते हैं तो हर किसी कस्टमर को आपको पूछना होगा कि आप सूट की फिटिंग कैसे चाहते हो। कुछ कस्टमर्स ऐसे भी होते हैं या फिर कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जो सूट ज़्यादा टाइट पहनना पसंद करती हैं, वो कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जो ज़्यादा टाइट नहीं पहनती, बिल्कुल उनको कंफर्टेबल सूट चाहिए। अगर आप किसी का कंफर्टेबल सूट बना रहे हो तो जैसे कि अब मैं इसका सूट का जो बिल्कुल जो नाप है बिल्कुल कंफर्टेबली हिसाब से इसको मैंने बनाना है, ना तो टाइट होगा और ना ये लूज़ होगा। तो छत्तीस में मेरे को प्लस करना होगा तीन इंच इस तरह से। तो छत्तीस में तीन इंच प्लस करने के बाद ये हो जाएगा थर्टी नाइन। और इसी तरीके से दोस्तों ये इसके जो लोअर वेस्ट है इसमें भी तीन इंच प्लस करेंगे, कमर में भी तीन इंच प्लस करेंगे और हिप में भी तीन इंच प्लस करेंगे। कुल मिला के आपको जो बॉडी मेजरमेंट है हर जगह से आपको फिक्स बॉडी मेजरमेंट लेने के बाद आपको तीन तीन इंच उसमें एक्स्ट्रा ऐड करना होता है, उस हिसाब से आपको कटिंग करनी होती है। तो दोस्तों छत्तीस इंच है सीना, छत्तीस में तीन में जोड़ता हूँ सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, तो दोस्तों उनतालीस इंच टोटल ये बनेगा। अब आपको उनतालीस का दोस्तों आधा करना कितना बनता है, ये देखिए थर्टी, ये है थर्टी नाइन और थर्टी नाइन का दोस्तों हाफ बनता है, ये देखिए साढ़े उन्नीस, और साढ़े उन्नीस का हाफ कितना बनता है, साढ़े उन्नीस का हाफ बनता है पौने दस। तो आपको इस जगह से पौने दस इंच पे निशान लगाना होगा इस तरह से। दोस्तों ये है इसका बॉडी मेजरमेंट के हिसाब से फार्मूला निकालना। अब इस निशान पे दोस्तों जो है हमारी जो है स्टिचिंग आएगी। अब इसी तरह से कमर पे आते हैं। कमर है दोस्तों तीस, तीस में मैंने तीन इंच एक्स्ट्रा जोड़ दिए, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, और तैंतीस का दोस्तों अगर आप एक चौथाई करते हैं तो वो बनता है सवा आठ। ये देखिए ये सवा आठ पे निशान लगा दिया। और सेम इसी तरीके से जो हिप साइज है वो है छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, तो इसका भी दोस्तों पौने दस बनता है। अब ये जो तीन निशान है दोस्तों, इन तीनों निशानों को आपस में आपको मिलाना है इस तरह से। ये देखिए तो दोस्तों ये जो तीन निशान थे मैंने आपस में मिला दिए हैं। और अब बात करते हैं इसकी लोअर ब्रेस्ट की। तो दोस्तों लोअर ब्रेस्ट है दोस्तों वो है पैंतीस। तो उसी तरह से पैंतीस में जब हम तीन इंच जोड़ते हैं तो उसमें छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, और अड़तीस का आधा बनता है दोस्तों उन्नीस, और उन्नीस का आधा बनता है साढ़े नौ। तो आपको साढ़े नौ पर निशान लगाना है, ये देखिए इस तरह से, और इस निशान को आपने इस तरह कर लेना है। कुल मिला के इस निशान को आपने सीधा नहीं लेके जाना, ना ही इसको ऊपर की तरफ लेके जाना है। आपको लोअर ब्रेस्ट का नाप होना आपके पास ज़रूरी है। और लोअर ब्रेस्ट के हिसाब से दोस्तों ये निशान अंदर की तरफ आ रहा है। और इस तरह से दोस्तों जब अंदर की तरफ जो निशान आता है उससे क्या होता है कि आपका जो आर्म होल में जो फुग्गा बनता है या फिर झोल आता है वो आपकी समस्या नहीं रहेगी। अब दोस्तों बात करते हैं घेर की। घेर है बीस इंच, तो ये देखिए बीस का आधा दस, और इस तरह से ये जो निशान है इस निशान को आपने इस निशान से मिला लेना है। आपका घेर बिल्कुल आसानी से निकल गया है, दस दूनी बीस। यहाँ पे आपको लगाना है दोस्तों एक इस तरह से निशान। अब दोस्तों मेन बात होती है इसके आर्म होल की गोलाई की। तो ये देखिए यहाँ से आपको लेना है डेढ़ इंच, और अब यहाँ से आपको इस तरह से घुमाते हुए ये जो मैंने डेढ़ इंच का निशान लगाया है इसको आपने मिलाना है इस निशान से। और ये देखिए इस तरह से बहुत आसान तरीके से आपको डेढ़ इंच का जो निशान लगाया था यहाँ पर गोलाई दे देनी है। और दोस्तों ये जो मैंने मार्क कर रहा है ये मार्क है हमारी फिटिंग का, यानी कि इस निशान पर आएगी हमारी सिलाई। और इसके अलावा दोस्तों जब हम कटिंग करेंगे तो कटिंग के लिए आप इसमें डेढ़ इंच या फिर दो इंच जितना भी आप एक्स्ट्रा कपड़ा चाहो रख सकते हो। जैसा कि ये मार्क कर रहा हूँ मैं, देखिए आप देख सकते हो। अब जो मैंने कटिंग करनी है दोस्तों इस मार्क पर कटिंग मैंने करनी है। तो दोस्तों अब कटिंग करते समय जिस चीज़ का आपको ध्यान रखना है इस चीज़ को आप ध्यान से देखें। मैंने ये जो निशान लगाया है ये वाला आप देख रहे हो। अब इस निशान से मैं आधा इंच ऊपर कटिंग करूंगा। वो मैं क्यों करूंगा, पहले मैं कटिंग कर लेता हूं उसके बाद मैं आपको बताऊंगा।
देखो यहाँ पर दोस्तों मैं लगा रहा हूँ कट। इस कट का मतलब है कि इतना हमें नीचे से फोल्ड करना है। एक कट आपको लगाना है इधर, ये हो गया हमारा हिप साइज़ का, और एक कट आपको लगाना है इस जगह। इससे आपको पता रहेगा कि ये जो है हमारी फिटिंग की सिलाई इस कट पर आएगी। तो दोस्तों आगे पीछे के दोनों पार्ट मैंने काट लिए हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि मैंने यहाँ से आधा इंच एक्स्ट्रा क्यों लिया है। तो दोस्तों पहले इनको मैं अलग कर लेता हूँ। ये हमारा पीछे वाला है जो गला, इसको मतलब पीछे वाला जो पार्ट है इसको मैं रखता हूँ साइड में, और ये है हमारा आगे वाला। अब मैं दोस्तों आपको बताऊंगा कि मैंने आधा इंच पीछे से क्यों एक्स्ट्रा इसमें जो बढ़ाया है मार्जिन क्यों बढ़ाया है। सबसे पहले दोस्तों मैं कटिंग करूंगा इसके फ्रंट वाला जो हमारा पार्ट होता है इसके आर्म होल की। ये देखिए इस तरह से आपको रखना है, क्योंकि आगे पीछे के दोनों पार्ट मैंने एक साथ काटे थे। लेकिन दोस्तों जब हम कटिंग करते हैं फ्रंट वाले पार्ट की तो उसमें आर्म होल की हमें कटिंग अलग से करनी पड़ती है, क्योंकि दोस्तों जब मैंने कटिंग करी थी तो यहाँ से लिया था मैंने डेढ़ इंच, तो आगे पीछे तो हमने डेढ़ इंच एक साथ काट लिया, लेकिन फ्रंट वाला जो होता है हमारा वो होता है यहाँ से एक इंच। ये देखिए यहाँ से आपको एक इंच अलग से कटिंग करनी होगी इस तरह से। ये देखिए हल्के हल्के निशान लगाएं और ये देखिए अब ये जो मैंने मार्क कर रहे हैं यहाँ से करूँगा मैं कटिंग। तो दोस्तों फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग हो चुकी है। अब जो मैंने ये आधा इंच बढ़ा कर लिया था इसकी भी मैं कटिंग करूँगा यहाँ से। तो दोस्तों आ, आगे वाला जो पार्ट है इसकी कटिंग हो चुकी है, लेकिन पीछे वाला पार्ट है जो इसकी हमने कटिंग बिल्कुल भी नहीं करनी। अब ये देखिए ये कट से कट आपके मिलाएं और आप देख सकते हो पीछे वाला जो मेरा पार्ट है इसकी मैंने कटिंग नहीं करनी। और दोस्तों ये बिल्कुल सा सिंपल सा फार्मूला है, जब भी आप कटिंग करो इसी तरह से कटिंग कर सकते हो। आप पीछे वाला जो पार्ट होता है ये हमेशा आधा इंच हम बढ़ा लेते हैं। इसको आधा इंच बढ़ा रखने का दोस्तों कारण ये होता है कि इससे क्या है कि आपका जो सूट होता है इसका जो कई बार शिकायत मिलती है कि गला पीछे की तरफ जा रहा है, इससे आपका क्या गला पीछे की तरफ नहीं जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आधा इंच आपको हमेशा इसको बढ़ाकर ही लेना है। तो दोस्तों ये तो हमारे फ्रंट और बैक की कटिंग हो चुकी है। अब पीछे वाला जो गला है उसकी मैं आपको कटिंग करके बता देता हूँ कैसे कटिंग करनी है। ये पीछे वाला हिस्सा है, गले की चौड़ाई रखूँगा दोस्तों यहाँ से मैं पौने तीन इंच, और टोटल गला हमें चाहिए आठ इंच। तो ये देखिए आठ की जगह हम लेंगे साढ़े आठ, क्योंकि आधा इंच इसमें ऊपर मार्जिन चला जाएगा, और पौने तीन इंच ये देखिए इस तरह से दोस्तों इसमें मैं एक सीधा निशान लगाऊंगा। यहाँ पे आपको करनी है गोलाई, और ये पीछे का गला मैं काट रहा हूँ।
तो फ्रेंड्स, पीछे का गला मैंने काट लिया है और अब बात करते हैं इसकी बाजू की। बाजू की कटिंग कैसे करनी है। हमारे पास काफ़ी सारा कपड़ा बचा हुआ है, ये आप देख सकते हो। इसमें से चाहे आप आधी बाजू बनाओ, चाहे थ्री फोर्थ बाजू बनाओ या फिर चूड़ीदार बाजू बनाओ। तो दोस्तों करना क्या है, क्योंकि हमने बनानी है आधी बाजू, तो ये देखिए ये कपड़ा इस समय डबल है, तो डबल को आपने इस तरह से कर लेना है फोर फोल्ड। ये देखिए सबसे पहले आपको लगाना है एक सीधा निशान। इस निशान का मतलब ये होता है, मैं इसको कटिंग कर देता हूँ कि बिल्कुल बराबर हो जाए। अब फ्रेंड्स, अब आपको लेनी है बाजू की लंबाई, तो आधा इंच निकालते हुए बाजू की लंबाई लें, क्योंकि आधा इंच सिलाई में चला जाएगा। बाजू की लंबाई है दोस्तों पाँच इंच, ये देखिए पाँच इंच पे निशान लगाना है और इस निशान को बिल्कुल सीधा लगाएंगे। बाजू के आगे फोल्ड करने के लिए आप एक इंच, सवा इंच, डेढ़ इंच जितना चाहो ले सकते हो। ये देखिए अब दोस्तों इस जगह से आपको एक निशान लेना है तीन इंच पर डाउन, और बाजू के लिए दोस्तों इस तरह तीन इंच डाउन लिया जाता है। ये निशान लिया जाता है आर्म होल की गोलाई के लिए। अब आर्म होल आपका किस हिसाब से नापना है कि आपको सूट के आर्म होल में आपकी बाजू एकदम फिट आ जाए। तो दोस्तों सिंपल सा फार्मूला आपको बताऊंगा। सबसे पहले बाजू की गोलाई लिख लेते हैं आगे। बाजू की गोलाई है दोस्तों आगे से तेरह इंच, तो ये देखिए तेरह का आधा होता है साढ़े छः, ये निशान लगा दिया मैंने। अब यहाँ से आर्म होल कैसे लेना है उसका फार्मूला आपको मैं बताता हूँ। दोस्तों सीने का चौथा हिस्सा करना है आपको, सीना है इसका छत्तीस। अब छत्तीस में दोस्तों हमें बिल्कुल भी कोई लूजिंग नहीं देनी, लूजिंग केवल आपको तभी देनी है जब आप suit cutting करते हो। आर्म होल की कटिंग में कोई लूजिंग नहीं देनी। सीना है छत्तीस, तो छत्तीस का आधा होता है अट्ठारह और अट्ठारह का आधा होता है नौ। तो दोस्तों इस तरह से आपको क्रॉस में नापना है, नौ इंच कहाँ पर आ रहा है, ये देखिए यहाँ पर आ रहा है नौ इंच। अब इसमें से आपको आधा इंच कम कर देना है, ये देखिए साढ़े आठ, और ये देखिए इस जगह आपका आ रहा है आर्म होल। अब इस निशान को मिलाना इसके साथ, और यहाँ से आपको जब बाजू की कटिंग करनी हो तो यहाँ से आपको लेना है लगभग ढाई इंच, और ढाई इंच से दोस्तों अब इसी तरह से ये देखिए इस निशान को लाकर आपको मिलाना इस निशान में, और इस तरह से आपको करनी है बाजू की कटिंग। अब कटिंग कैसे होगी दोस्तों, ये देखिए ये जो निशान है दोस्तों ये है हमारा सिलाई का निशान, यहाँ पर सिलाई आएगी। इसके अलावा थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन लेना होगा। ये देखिए यहाँ पर कट लगा दिया मैंने। अब ये जो दोनों की दोनों बाजू हैं दोस्तों इस तरह से इनको सीधा कर लें। अब ये तो इसका सेंटर पॉइंट है, और सेंटर पॉइंट से दोस्तों मैंने ढाई इंच की दूरी से इसमें गोलाई देनी शुरू करी थी, ये आपको निशान दिख रहा होगा। अब इसी निशान से आपको थोड़ा थोड़ा अंदर की तरफ झुकाते हुए ये देखिए इस तरह से गोलाई करनी है।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस तरह से जो है हमारी बाजू की कटिंग हो चुकी है और सेम इसी तरीके से आप चाहें तो थ्री फोर्थ बाजू की भी कटिंग कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। बाकी मैं आपको नाप के दिखा देता हूँ कि इसका आर्म होल कैसे फिक्स आएगा। ये देखिए, ये इसका मैंने आर्म होल रखा हुआ है, ये इसका फ्रंट और बैक आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा दोस्तों मैं कैसे इसको आप रखोगे, कैसे एकदम ये बराबर आएगा। क्योंकि आप, आपको पता है ये जो मैंने कट लगाए हैं, ये जो कट है दोस्तों, इस कट को आप इधर रखें, ये देखिए इस निशान पर, और ये देखिए आधा इंच ऊपर यहाँ पे सिलाई में चला जाएगा। ये देखिए आप देख सकते हो बिल्कुल आर्म होल इसका एकदम बराबर आ रहा है। तो दोस्तों इस फार्मूले से आपकी बाजू एकदम परफेक्ट आएगी। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको एक suit ki cutting के बारे में बताया जिसका साइज़ था 36 इंच सीना, 30 इंच कमर और 36 इंच हिप। तो दोस्तों इस नाप से अगर आप suit cutting करना चाहो तो इस वीडियो को देखें, आपके बिल्कुल सूट परफेक्ट आएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.